So hello friend, this is Priyanshu, मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ फिर हमारे YouTube channel BookYourSeatNow पर। तो आज हम बात करने वाले हैं कि how to get a your dream branch at low budget, या फिर चाहे आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की बात कर लीजिए या सेमी गवर्नमेंट की या प्राइवेट डीम्ड, या तो आप अदर कोटा, एनआरआई कोटा, जिसकी भी आप बात करना चाहें, वो मैं सारी चीजें, सारे टॉपिक्स आपको इस वीडियो में कवर करने वाला हूं कि कैसे आपको गो थ्रू करना चाहे वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज हो, सेमी गवर्नमेंट हो। सेमी गवर्नमेंट में कौन कौन से स्टेट पे आपको फोकस करना है जहां पर आपको इजीली ब्रांच ऑप्ट होते हुए दिखाई देगी। कोई भी हायर क्लिनिकल या लो क्लिनिकल की बात नहीं करूंगा, एक पर्टिकुलर स्टेट्स बताऊंगा जहां पर आपको फोकस करना चाहिए, चाहे वो सेमी गवर्नमेंट हो या प्राइवेट में भी देख रहे हैं तो कहां से कौन से स्टेट में आप फोकस कर सकते हैं जहां पर उनका बजट काफी कम होगा, जो उनकी जो फीस होगी वो काफी कम होगी, चाहे प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हो। उसमें भी मैं सारे स्टेट्स आपको कवर करूंगा लाइन बाय लाइन के किसमें कौन से स्टेट में कितनी कितनी फीस जाती है, क्या क्या आपको फीस स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। साथ ही साथ डीम्ड के बारे में थोड़ा बताऊंगा और एनआरआई या मैनेजमेंट के बाद बारे में आपको सारी जानकारी प्रोवाइड करने की पूरी कोशिश करूंगा। तो वीडियो काफी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है आप सभी के लिए, तो वीडियो अंत तक देखें। बाकी वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं, जो कोई भी हमारे चैनल पर नया आया है प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी informative videos updates regarding NEET PG 2023 आपको हमारे चैनल पर मिलेंगे। साथ ही साथ अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया या डिस्क्रिप्शन Discussion Group अगर हमारा ज्वाइन नहीं किया तो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप दोनों ज्वाइन कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। कोई भी फर्दर पीडीएफ होती है, कोई फर्दर अपडेट्स होता है जिसमें मैं वीडियो नहीं ला पाता हूँ या पीडीएफ अपलोड नहीं कर पाता हूँ यूट्यूब पे, तो वहां पर मैं आपको पोस्ट कर देता हूँ, तो वहां पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। काफी वेल एंड गुड रहेगा आप सभी के लिए। बाकी अगर आप हमारे थ्रू पेड गाइडेंस लेना चाहते हैं, हमारी अपनी काउंसलिंग हमारे थ्रू करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए एक नॉमिनल चार्जेस है वो आपको पे करने पड़ेंगे, कुछ डॉक्यूमेंटेशन आपको करने पड़ेंगे, डिटेल्स आपको शेयर करनी पड़ेंगी। उसके बाद हमारे काउंसलर, हमारे एक्सपर्ट्स आपसे कांटेक्ट करेंगे, आपकी पूरी सहायता करेंगे आपकी ड्रीम ब्रांच प्रोवाइड कराने में, या जो भी आपके डाउट्स होंगे वो सारे डाउट्स क्लियर करेंगे। कौन से जो भी आपकी रैंक है उस कौन से रैंक पे कौन सी ब्रांच आपको मिल पाएगी, क्या आपकी ड्रीम ब्रांच मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, कौन से कॉलेज में कौन से स्टेट में आपको देखना पड़ेगा, वो सारी चीजें आपको वन बाय वन बताएंगे, चाहे वो गवर्नमेंट की हो, प्राइवेट की हो या डीम्ड की हो, या आप मैनेजमेंट या एनआरआई कोटा के थ्रू एडमिशन लेना चाहते हैं, सारी चीजें आपको डिटेल में बताई जाएंगी। तो अगर आप उससे लेना चाहते हैं तो हमारी पेड सर्विसेज ले सकते हैं, नॉमिनल चार्जेस में पे करिए, हमारे एक्सपर्ट्स आपसे पूरी सहायता करेंगे जब तक आपको सीट नहीं मिल जाती है तब तक। बाकी ये तो हो गई हमारी बात। अगर हम मेन अपने टॉपिक पे बात आते हैं तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो कैसे आपको लेना पड़ेगा। सबसे पहले पीजी की पीजी की बात कर रहे हैं, जैसे कि neet pg 2023 की बात करते हैं। आपको मालूम होगा कि दो तरीके से काउंसलिंग होती है आपकी, एक ऑल इंडिया कोटा के थ्रू होती है और आपकी स्टेट कोटा के थ्रू होती है। ऑल इंडिया की अगर मैं बात करता हूँ तो उसमें ऑल ओवर इंडिया के जितने भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है उसमें 50% जो सीट्स होती हैं वो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू सीट फिल होती है, जिसमें कोई भी डोमिसाइल से लेना देना नहीं होता है। ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं इस काउंसलिंग में।
जो कि आपकी एमसीसी कंडक्ट कराती है। वहीं पर अगर हम स्टेट कोटा की बात करते हैं तो स्टेट कोटा में कुछ कंडीशंस आ जाती हैं जहां पर आपको फॉलो करनी पड़ती है। उस कंडीशन के हिसाब से अगर आप चलते तो आपको सीट मिलती है उस पर्टिकुलर स्टेट में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, नहीं तो आपको सिर्फ एमसीसी के द्वारा, जो कि आपकी ऑल इंडिया कोटा है, उसके द्वारा ही आपको सीट मिलती है। स्टेट कोटा की बात करते हैं तो उसमें आपके दो पहलू आ जाते हैं। सबसे पहले आपका ओपन स्टेट आ जाता है और आपके क्लोज स्टेट आ जाते हैं। ओपन स्टेट वो स्टेट होते हैं जहां पर आपके स्टूडेंट कहीं से भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं। क्लोज स्टेट जो होते हैं वो आपके सिर्फ उसी स्टेट के स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर सकते हैं, या तो उनकी डोमिसाइल उस स्टेट की हो या उन्होंने एमबीबीएस किसी बाहर के स्टूडेंट, बाहर स्टेट के स्टूडेंट ने उस स्टेट में एमबीबीएस किया हो, वो पार्टिसिपेट कर सकता है उस स्टेट की काउंसलिंग में। तो जो पहला रूल था जिसमें अगर मैंने आपको बताया कि डोमिसाइल जो क्लोज स्टेट है, डोमिसाइल या तो एमबीबीएस हो तो आप उस क्लोज स्टेट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जैसे आपका एग्जाम्पल में आ गया एमपी आ गया, गुजरात आ गया। वहीं पर अगर मैं दूसरे रूल की बात करता हूं, या तो आपका एमबीबीएस उस पर्टिकुलर स्टेट से हो तो आप उसके स्टेट की 50% काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं स्टेट की, जिसमें एग्जाम्पल आपका उत्तर प्रदेश आ गया। तो ये तो बात हो गई आपकी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज। अगर आप पार्टिसिपेट करना है, एडमिशन लेना, तो आप दो तरीके से काउंसलिंग कर सकते हैं, ऑल इंडिया या स्टेट कोटा के थ्रू। देन हमारा अगर सेमी गवर्नमेंट की मैं बात करता हूँ, अगर सेमी गवर्नमेंट में आप सीट लेना चाहते हैं तो फिर आपको कौन कौन से स्टेट पर फोकस करना चाहिए जहां पर आपको ईजिली ब्रांच ऑप्ट होते हुए दिखाई देगी। सबसे पहले जो स्टेट आते हैं हमारे, सॉरी स्टेट मैं बाद में बताऊंगा, पहले तो मैं बता दूं सेमी गवर्नमेंट में कौन कौन से, कैसे कैसे आप बता सकते हैं कॉलेज में सेमी गवर्नमेंट सीट्स हैं कि नहीं। ऐसे सारे जितने भी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज हैं जिसमें आपकी कैट ए की सीट जो है वो आपकी गवर्नमेंट सीट्स होती हैं, उसी को आप सेमी गवर्नमेंट सीट्स कह सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनकी जो फीस होती है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से कंपेयर टू या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज से अगर मैं कंपेयर करता हूँ तो काफ़ी कम होती है। कोई भी मेडिकल कॉलेज है उसकी फीस की मैं बात करता हूँ तो इसकी फीस आपकी 4 लाख से 6 लाख 7 लाख तक वेरी करती है, जो कि आपकी एज कंपेयर टू प्राइवेट या डीम्ड कॉलेज से काफ़ी कम आपको मिल जाती है, इसलिए वो सेमी गवर्नमेंट सीट कहते हैं। चाहे आप कैट ए की जितने भी कॉलेज आप ले लीजिए, जितने भी आप कॉलेज ले रहे हैं, कोई भी स्टेट ले रहे हैं जिसमें कैट ए की फीस है, वो आपकी समझ लीजिए सेमी गवर्नमेंट सीट्स हैं आपकी। अगर मैं स्टेट्स की बात करता हूँ तो यहाँ पर आपका महाराष्ट्र, उत्तराखंड, वेस्ट बंगाल, गुजरात, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, कर्नाटका, केरला, पुडुचेरी और आपका तमिलनाडु स्टेट्स आते हैं। इन स्टेट्स पे सब में सेमी गवर्नमेंट की सीट्स आपकी अवेलेबल है। एक आपका राजस्थान भी है जहां पर आप सेमी गवर्नमेंट की सीट ले सकते हैं, कैट ए की सीट्स आप ले सकते हैं। तो वहां पर आप अप्लाई करिए अगर आप कैट ए की सीट लेना चाहते हैं। इसमें भी कंडीशन होती है, सेमी गवर्नमेंट में जो कैट ए की सीट्स होती हैं उनमें सिर्फ वही बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं जिनके उन स्टेट में आपकी डोमिसाइल हो, वही स्टेट पार्टिसिपेट कर सकते हैं इन स्टेट्स पे, जो भी आपको मैंने अभी फर्दर स्टेट्स बताए हैं सेमी गवर्नमेंट के लिए।
देन हम बात करते हैं लो फीस पे अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं या प्राइवेट मेडिकल कॉलेज को मैं कंपेयर करता हूँ सारे स्टेट के कि कौन कौन से प्राइवेट मेडिकल कॉलेज या कौन कौन से स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर आपकी फीस बहुत कम है, जहाँ पर आप एडमिशन ले सकते हैं। मैं अधिकतर सारे स्टेट्स कवर कर लूंगा, इसमें एक अंदाजा फीस भी बता दूंगा क्या फीस जा रही है आपकी। ब्रांच टू ब्रांच का अगर मैं बात कर दूं तो कुछ ना कुछ फीस में थोड़ा बहुत चेंजेस आता है, लाख दो लाख तीन लाख के अराउंड के जो फीसेज होती है वो चेंजेस होती रहती हैं, वो आप आराम से चेकआउट कर सकते हैं। मैं स्टेट आपको बता दूंगा, आपको क्लियर आउट हो जाएगा कि कौन से स्टेट पे आपको फोकस करना है। अगर उस स्टेट की फीस कम है तो जाहिर सी बात है वहाँ पर कॉम्पिटिशन काफ़ी ज़्यादा हाई होगा उस प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में उस स्टेट के, तो उस हिसाब से आप कंपेरिजन देख सकते हैं। बाकी मैंने कुछ आ, कुछ मैंने ब्रांचेस के ऊपर मैंने डिटेल में वीडियो बना रखी है, उसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो ब्रांचेस जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। Like pedia, medicine, radio, derma आपकी हो गई, उपगाइनी ऑर्थो हो गई, उपगाइनी हो गई। तो ये छः सात मैंने वीडियो बना रखी है जहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कि अगर आपकी रैंक जीरो टू वन लाख के अराउंड आ रही है तो उस बीच में कौन कौन से स्टेट पर आपको फोकस करना है। पर्टिकुलरली मैंने डिवाइड किया रखा है, लाइक सत्तर हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में आपकी रैंक आ रही है तो कौन से स्टेट पे फोकस कर सकते हैं आप, लाइक ऐसे करके मैंने बना रखी है। तो वो जाके अगर चेकआउट नहीं करी, अभी तक नहीं देखी वीडियो, तो वो जाके चेकआउट कर लीजिए, वेल एंड गुड रहेगा आप सभी के लिए। तो बाकी मैं स्टेट के बारे में बताता हूँ, लो फीस के लिए कौन कौन से स्टेट पे आप फोकस कर सकते हैं वन बाई वन। सबसे पहले जो स्टेट आता है वो आंध्र प्रदेश आता है, बहुत ही कम फीस है यहाँ पर। अगर मैं बात करता हूँ तो ग्यारह लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड आपकी जो फीस है यहाँ पर जाती है, तो काफ़ी कम फीस आपकी as compare to other state जाती है, सबसे लोएस्ट फीस यहाँ पर जाती है और यहाँ पर सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिशन भी बहुत हाई होता है आपका। देन कर्नाटका स्टेट आती है जिसमें ट्वेल्व लाख की फीस जाती है। तमिलनाडु आती है fifteen lakh, fourteen to fifteen lakh के अराउंड फीस जाती है। हिडन चार्जेस यहाँ पर बहुत ज़्यादा है, आठ से दस लाख आप समझ लीजिए हिडन चार्जेस आपसे लिए जाते हैं तमिलनाडु में, तो इससे कंपेयर करते तो फिर आपकी कहीं ना कहीं फीस काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाती है। देन हमारा हरियाणा मेडिकल हरियाणा आता है स्टेट जिसमें फोर्टीन लैक्स के अराउंड फीस ली जाती है, जिसमें एनसी मेडिकल कॉलेज आ जाता है आपका और आदेश मेडिकल कॉलेज आ जाता है। देन हमारा तेलंगाना आ जाता है जिसमें सिक्सटीन लाख सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड आपसे फीस ली जाती है। देन पौंडीचेरी आ जाता है ट्वेंटी टू लैक्स के अराउंड। पंजाब आ जाता है आपका फोर्टीन लैक्स के अराउंड, इसमें भी मिसलेनियस चार्जेस काफ़ी लिए जाते हैं आपको पंजाब में। उत्तराखंड आ जाता है twenty two lakhs twenty two lakhs के अराउंड। हिमाचल प्रदेश आ जाता है आपका थर्टी लैक्स के अराउंड। इधर सिर्फ एक ही कॉलेज है आपका एमएमयू मेडिकल कॉलेज सोलन जो की है। देन हमारा वेस्ट बंगाल आ जाता है जहां पर आपकी जो फीस जाती है वो twenty five to twenty seven lakh के अराउंड वेरी करती है। देन हमारा उत्तर प्रदेश आ जाता है twenty one lakh to twenty five lakh के अराउंड आपकी फीस वेरी करती है। बाकी जो अदर्स अगर मैं बात करता हूँ इसके बाद अगर जब thirty lakhs, thirty five, forty, fifty, sixty, seventy lakhs के अराउंड जो फीस आती है, सबसे पहले मैं थर्टी लैक्स के अराउंड में बात कर दूँ तो आपका यूपी ही आ जाता है।
यहाँ पर जो फीस आपकी जाती है वो आपकी थर्टी लैक्स के अराउंड भी जाती है, thirty five to forty lakhs के अराउंड वेरी करती है आपकी माइनॉरिटी कॉलेजेस की। इससे पहले जो मैं मतलब मैंने बताया था वो प्राइवेट मेडिकल कॉलेज की फीस आपको बताई थी। माइनॉरिटी कॉलेज में जो फीस जाती है वो thirty five to forty lakhs के अराउंड वेरी करती है। बिहार आपका आ जाता है, बिहार में कुछ कॉलेजेस में फीस काफ़ी कम है as compare to other colleges, like fourteen lakh के अराउंड भी, फिफ्टीन लाख के अराउंड भी फीस आपको देखने को मिल जाएगी। बाकी अगर ऐसे बात करते हो तो twenty two lakh, twenty five lakh के अराउंड भी आपकी फीस देखने को मिल जाएगी बिहार में, अगर आप बिहार देखना चाह रहे हैं तो। बाकी नेक्स्ट हमारा राजस्थान आ जाता है, कर्नाटका आ जाता है, जिसमें आपकी अदर्स कोटा की फीस आ जाती है लाइक forty, fifty, sixty, eighty, ninety, ninety lakhs के अराउंड आपकी फीस देखने को मिल जाती है। तो ऐसे करके मैंने डिवाइड कर दिया है कौन कौन से स्टेट पे आपको फोकस करना चाहिए, कहाँ पर कितनी क्या फीस जा रही है आपकी। तो ये कुछ स्टेट्स मैंने बताए, बाकी और भी स्टेट्स हैं लाइक केरला हो गया आपका, पौंडीचेरी हो गया आपका, ये सारे स्टेट्स हैं। और भी महाराष्ट्र हो गया आपका, जो कि आपका क्लोज स्टेट है, केरला भी आपका क्लोज स्टेट है, इसलिए मैंने आपको उसमें कहा नहीं। बाकी एमपी भी है आपका, ये भी फर्स्ट राउंड तक आपका क्लोज स्टेट होता है, उसके बाद ये ओपन स्टेट हो जाता है सेकेंड राउंड से। तो ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आपको जैसी फर्दर आपके जो भी स्कोर आया हो, जिस जो भी स्कोर आया, जिस स्कोर पे आप एडमिशन लेना चाहते हैं, आपको लग रहा है कि आप खुद ले लेंगे तो वेल एंड गुड है आपके लिए। बाकी आपको अगर कोई दिक्कत फेस हो रही तो हमारी पेड गाइडेंस ले लीजिए, हम पूरी सहायता करेंगे आपको एडमिशन प्रोवाइड कराने में, पर्टिकुलर जो भी आपकी ड्रीम ब्रांच है वो प्रोवाइड कराने में, चाहे कोई भी हो, डीम्ड में हो, मैनेजमेंट कोटा हो, एनआरआई कोटा हो, गवर्नमेंट हो, प्राइवेट हो, जहां पर भी पॉसिबल होगा हम पूरी सहायता करेंगे आपको सीट प्रोवाइड कराने में। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।